हेलो एवरीवन, तो आज हम करेंगे स्टूडेंट्स NCERTCLASS-4HINDIरिमझिम बुक, जिसका हम चैप्टर करेंगे आज जैसा सवाल वैसा जवाब। तो स्टूडेंट्स आप इसमें जो है आज का आपका रहेगा कंटेंट, जिसमें हम आज करेंगे सही शब्द चुनकर खाली स्थान भरिए और साथ में जो है सही कथन पर सही का और गलत कथन पर गलत का निशान लगाइए। तो आज का हमारा ये कंटेंट रहेगा। तो हमारे इस चैनल पर स्टूडेंट जैसा कि आप जानते हैं कि एनसीईआरटी की सभी क्लासेस के वीडियोस आपको मिल रहे हैं, तो आप जो है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि अगर आपको किसी और टॉपिक की और किसी सब्जेक्ट का वीडियो चाहिए तो आप ज़रूर उसमें जो है मेंशन कमेंट सेक्शन में कर सकते हैं, अपनी वैल्यूएबल फीडबैक जो आप हमें दे सकते हैं। तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं हम अपना क्वेश्चन। तो सही शब्द चुनकर खाली स्थान भरिए। आपको अचकन, पगड़ी, संतुष्ट, अभिमान और आबादी तीनों ये आपको ऑप्शन दिए हुए हैं, तो आपने इसमें से जो है करेक्ट ऑप्शन फिल करना है। तो जैसे इसका फर्स्ट क्वेश्चन क्या है थर्ड का, ख्वाजा सरा को अपनी विद्या और बुद्धि पर बहुत था, तो क्या था? अभिमान। उत्तर लिखेंगे आप अभिमान। नेक्स्ट क्वेश्चन इसका है, ख्वाजा साहब डैश पहनकर अकबर के पास पहुंचे, तो क्या पहनकर पहुंचे? अचकन पगड़ी। फिर उसके बाद है आपका थर्ड क्वेश्चन, ख्वाजा साहब ने डैश सवाल लिखकर बादशाह को दिए, तो कितने दिए थे? तीनों सवाल, तीन सवाल पूछे थे ना बीरबल से। नेक्स्ट क्वेश्चन, संसार की डैश पल पल भर घटती बढ़ती रहती है, तो क्या घटती बढ़ती रहती है? आबादी। ये जो बीरबल ने उत्तर में बताया था। फिर उसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव है इसका, बादशाह बीरबल के उत्तरों से डैश हो गया, तो क्या हो गया था? संतुष्ट। जो ये सभी हमने जो है कहाँ से फिल किए? यहाँ से फिल किए सही शब्द, ठीक है। इसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पर फोर, सही कथन पर सही एवं गलत कथन पर गलत का निशान लगाइए। तो इसका फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, ख्वाजा सरा बीरबल को बहुत पसंद करते थे। स्टूडेंट्स वीडियो को अंत तक देखिएगा, ठीक है। तो ख्वाजा सरा बीरबल को बहुत पसंद करते थे, नहीं, ये हमारा उत्तर क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। ख्वाजा सरा बीरबल को पसंद नहीं करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन इसका है, ख्वाजा सरा ने बीरबल को मूर्ख साबित करने के लिए तीन मुश्किल प्रश्न सोचे, इसका उत्तर सही होगा, हाँ तीन मुश्किल प्रश्न सोचे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन थ्री है, बीरबल ने पहले प्रश्न का उत्तर जमीन पर अपनी छड़ी गाड़ कर दिया, हाँ छड़ी गाड़ कर ही दिया। बादशाह बीरबल, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बादशाह बीरबल के जवाब से संतुष्ट हो गए, हाँ तो हमने पढ़ा है लेसन में कि बादशाह बीरबल जो है, बादशाह जो है बीरबल के जवाब से जो है पूर्णतया संतुष्ट हो जाते हैं। तो ये थे आपके आज के क्वेश्चंस। तो स्टूडेंट्स वंस अगेन आपको फिर से बता बोल रहे हैं कि आप अपनी वैल्यूएबल फीडबैक्स जो हैं वो ज़रूर दीजिएगा, ठीक है। तो आज के वीडियो में इतने ही। तो स्टूडेंट्स आप वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना, and press the bell icon for latest videos notification. तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you, thanks for watching.